वेल्कम टू दा माई यूटूब चैनल अभी मैं जहां पर खड़ा हूँ ये 2021 में जगह मियूसपल कारपूरेशन में हैं हम लोग सुनते थे कि मियूसपल कारपूरेशन शहरों में होते हैं शहरों की तरग्गी के लिए लॉकल बोडिज होते हैं लेकिन हम जिस जगह खड़े हैं ये चारों तरफ आप देख सकते हैं खेत है उधर मेरा गाउं बसा हुआ है ल मेंस्पल बने क्योंकि मेंस्पल के लाइक भी नहीं है ना रोड है ना भीजलियां अतनी अच्छी है लेकिन लोग ना जानी किस तरह फैसला करते हैं यहां के आम लोग भी इसे खुश नहीं है लेकिन यहां की गौर्मेंट जो भीहर की है या फिर जो बैटे समस्तिपुर में इड्मिनिस्टेटर है उन्हें यह अच्छा लगता है कि मेंस्पल कारपुडेशन में आए हलाकि इसकी कोई जरूरत नहीं है अभी लॉकल बोडिस के ज़रिये यहां थोड़ी सी तरकी की जा सकती थी लेकिन लोगों के अंतर वो चीज़ पता ने क्यों चले गए आप विधान सभा ने इसको पास किया है अब सोच सकते हैं कि इसकी कोई जरूरत नहीं है यहां की लोगों से मैंने जब पूछा कि लॉकल बोडिस के जो मुख्या के अलेक्शन क्यों नहीं रहे हैं लेकिन इस बार विधान सभा की जो वहां की एक बिल के बाद यह जगे कार्पूरेशन में शामिल कर लिए लोगोंको का कहना ही है कि चैड़ सरकार को टैक्सिस चाहिए शायद लोगों पतानि किस तरह की स्यासाइब हर दिया जाए हिससे कोई फायदा नहीं है आम लोगों यह इस ग emission के कि मुस्फल कार्पोरेशन कैसे बन सकता है एतनी बड़ी चौर हम लोग इसको चौर कहते हैं लेकिन यहां की गौर्मेंट यहां की तमाम चीज़ें इस पर अड़ी हुई है अभी लॉकल बॉडी के जो इलेक्शन्स हो रहे हैं इसमें इस जगा को शामिल भी नहीं किया गया ह तो मैं यह उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो विधान सभा में जो भी मेरे विधायक साहब हैं वो इन वीडियो को अपने अला कमान नितिश कुमार तक पहुंचाए और इसे लॉकल बॉडी के अंदर रहने दें ताकि यहां के लोगों पे जादा जब मुस्पल कार्पोर हैं लेकिन अभी लोग उसके बज़ाए यहां मेंस्पल कार्पोरेशन में ले गए हैं हमीद करते हैं कि यह वीडियो हमारे बिहार के मुखमंतिरी नितिश कुमार तक पहुंचें और उनको बताया जाए कि यह फैसला जो और यह समस्तिपूर से सटा हुआ एक हैरपूर ऐल कि इसमें जाकर वो अलग से दवाव नब अभी यह जमीन जो खाली दिख रहे हैं यह आम लोगों की हैं लेकिन यह जब मेंस्पल कार्पोरेशन में चले जाएंगे तो यहां पे जो आम लोग रहते हैं उन्हें यहां से छोड़ कर जाना पड़ेगा और यह जमीन किसी और क हाथ में चले जाएंगे इसलिए उमीद करता हूं कि यह वीडियो मुक मंतरी नितिश कुमार तक पहुंचे और वो अपने जो यह फैसले हैं उन्हें वापस ले और यह जो मैं जिस जगे पर हूँ समस्तिपुर के दूसरे एक विधान सभा जो महश्वर हजारी उन्हीं के अंदर आते हैं शेहरी विकास के मंतरी है वो उन्हें ही सोचना चाहिए यह फैसला लेते समय और इन लोगों का ख्याल करना चाहिए वो खुद अगर कोई दूसरे डिस्टिक के होते हैं तो समझ में आते हैं कि उन्हें यहां के जो एड्मिनिस्टेटर या फिर यहां के पर उन्हें जो मेश्वरा भेजा रिकॉमंडेशन जी भेजें वो गलत हो सकते हैं लेकिन वो खुद इसी जिले के कलियानपूर के विधायक है उन्हें तो हर एक एक जगे के मालूमात हैं तो उन्हें ऐसे फैसले नहीं लेने चाहिए और हमारे विधायक अख्तर इसलाम श करताना पड़े वरना लोग एक तो लोगों के पास जमीने कम हैं अगर देखी जाए तो यहां की लॉकल बॉड़िस के जो इलाके यह जो जमीने देख रहे हैं यह चंद लोगों की जागिरदार हैं लेकिन यह आम लोग जो दस दूर पंदरे धूर में घर बना कर रहते हैं वो यहां से जाने हिजरत करने पे मजबूर हो जाएंगे तो इसलिए सोचें अपने अपने आप पे एक बार और गौर फिकर करें ताकि लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा भलाई हो सके